Hey everyone, welcome back to my channel Varadvinayak NCERT classes और आज हम डिस्कस करने वाले हैं deleted portions of the chapter number seven. Basically मैं डिलीटेड पोर्शंस इसलिए कवर कर रही हूँ क्योंकि कई बच्चे जो हैं वो बेचारे स्टेट बोर्ड्स देते हैं या फिर कोई और बोर्ड्स देते हैं, तो यूजुअली उनके जो उसमें चैप्टर नंबर सेवन में जो लेफ्ट ओवर पोर्शंस था, जो उन लोगों का मैं जो मेरा एडिट में कट गया था, तो मैंने सोचा कि मैं उनका वो वीडियो बना दूँ। सो, एक ही टॉपिक मेरा बचा था चैप्टर नंबर सेवन के अंदर और वो है brain. Okay, so let us start this topic. So brain क्या होता है? Brain आपको पता ही है क्या होता है। Brain हमारा सबसे जो एक फंक्शनल ऑर्गन है जो कि हमारी बॉडी को प्रॉपर एक कंट्रोल करता है। यही हमारा जो Brain है एक तरह से हेड है हमारी पूरी बॉडी का, ठीक है, एक तरह से सुपर पावर या एक तरह से बॉस कह लो हमारी बॉडी का होता है। वेट है जो हमारे Brain का वो है थर्टीन हंड्रेड ग्राम्स। ओके, आजकल thirteen hundred to fourteen hundred grams होने लगा है। And it is made up of thousand billion neurons. तो मतलब बहुत सारे न्यूरॉन्स होते हैं, बहुत सारे बिल्कुल न्यूरॉन्स का एकदम से जाला होता है। Neurons you all know, nerve cells you all know. Nerve cells और न्यूरॉन्स का बिल्कुल जाली होती है, बिल्कुल जाले की तरह बुना हुआ होता है। So brain is made up of thousand billion neurons. और Brain के अंदर हमारे दो हेमिस्फेयर्स होते हैं। अगर हम एक दूसरे के आमने सामने खड़े होकर देखें तो हमारे Brain के अंदर दो हेमिस्फेयर्स होते हैं, एक लेफ्ट हेमिस्फेयर होता है, एक राइट हेमिस्फेयर होता है। हमारे Brain के थ्री पार्ट्स होते हैं, fore brain, mid brain and hind brain. अब बात आती है कि हमारा Brain प्रोटेक्ट कैसे होता है। How is our brain protected? भाई हम लोगों को पता है कि हमारी जो Brain है वो थाउजेंड बिलियन न्यूरॉन्स से बना हुआ है। न्यूरॉन और नर्व सेल्स तो आप लोगों को पता ही है कितने वीक होते हैं और कितने कमज़ोर होते हैं। अ, मतलब थोड़ा सा भी उनमें थोड़ा सा भी कट लग जाए या थोड़ा सा भी वो कहीं ज़ोर से उनमें लग जाए तो वो डैमेज हो सकते हैं। So nerve cells are really very weak, really very soft tissues, types of tissues. So basically हमारा Brain तो आप समझ गए कि भाई थाउजेंड बिलियन न्यूरॉन से बना हुआ है, तो ऑब्वियस ही बात है कि वो बहुत ही सॉफ्ट चीज़ है, बहुत ही मतलब बहुत बहुत ही मतलब उसका बहुत केयर करनी पड़ेगी, बहुत सॉफ्ट चीज़ है। तो वो हमारा Brain हमारे लिए इतने सारे इंपॉर्टेंट काम करता है, लेकिन वो हमारे बिल्कुल हेड में होता है और हम लोग उसे मतलब कैसे शौक से कैसे बचा लें या फिर क्या कहते हैं अगर हम अ, चोट लगने से कैसे बचा सकते हैं इसे, तो क्या है इसमें मतलब अ, क्या मैकेनिज्म है हमारे अंदर, तो ये मैकेनिज्म के बारे में बात होगी। तो हमारा Brain जो है, हमारा brain it sits inside bony box, ठीक है। हमारे सिर के आसपास बिल्कुल एक बोनी बॉक्स होता है जिसे हम लोग कहते हैं क्रेनियम, लेकिन उसके जो बोन्स होती है उन्हें कहते हैं cranial bones. That bony box is made up of cranial bones जिसे हम क्रेनियम कहते हैं। तो हमारा Brain जो है वो क्रेनियम के अंदर कैद होता है, बिल्कुल बंद होता है, बिल्कुल एक कमरे से के अंदर बंद होता है। And the brain floats in the cerebrospinal fluid, ठीक है। एक सेरिब्रोस्पाइनल फ्लूइड होता है, उस फ्लूइड के अंदर जो है हमारा Brain जो है फ्लोट करता है। क्यों? और वो सेरिब्रोस्पाइनल स्पाइनल फ्लूइड है क्या?
सेरिब्रोस्पाइनल फ्लूइड यानी ऑब्वियसली बात फ्लूइड लिखा है तो इसका मतलब लिक्विड है, और सेरिब्रोस्पाइनल माने Brain के आसपास है, ठीक है। तो ये जो फ्लूइड होता है इसके अंदर टेंडेंसी है to absorb shock, to maintain a cost, uh, constant pressure and nutrients exchange and waste product removal. Okay, so basically ये चार पॉइंट है। सेरिब्रोस्पाइनल फ्लूइड जो है वो इन चार चीजों में काम आता है। Okay, now coming to the next one, that is hemispheres of brain. ये टॉपिक मेरे से छुट गया था, so I am trying to complete this topic. So ये जो टॉपिक है इसमें हेमिस्फेयर्स ऑफ Brain, सो दो तरह के हेमिस्फेयर्स मैंने आपको देखो इसमें बना रखे हैं, ठीक है। एक तो राइट Brain बना रखा है, एक लेफ्ट Brain बना रखा है, ठीक है। और मैंने यहाँ पे लेफ्ट की जगह यहाँ पे राइट और यहाँ पे राइट की जगह यहाँ पे लेफ्ट क्यों करा है, ये इसलिए क्योंकि हम लोग जब किसी आदमी के आगे खड़े होते हैं तो हम उसका Brain कैसे देखते हैं, हम उस तरह से इस चीज़ को देखेंगे। ओके, सो बेसिकली इस बारे में बात है, ठीक है। दो हेमिस्फेयर्स हैं, यहाँ पे सेरिब्रोस्पाइनल फ्लूइड है और ये जो डॉट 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 मैंने बनाया ये है क्रेनियम, यानी क्रेनियल बोन से बना हुआ बे-, अ, जो बोनी बॉक्स है that is called as cranium. तो ये है क्रेनियम, ठीक है, क्रेनियल बोन से बना हुआ है। So now coming to this thing, this is the right brain and this is the left brain, ठीक है। ये हमारा राइट साइड का दिमाग है, ये हमारा लेफ्ट साइड का दिमाग है। जो राइट साइड का Brain होता है वो हमारे लेफ्ट हैंड से कंट्रोल होता है और जो लेफ्ट Brain होता है वो हमारा राइट, राइट हैंड से कंट्रोल होता है। आपने कई सारे बच्चे देखे हो, मेजोरिटी बच्चे जो होते हैं वो लेफ्टीज होते हैं, लेफ्ट हैंड से लिखते हैं, और, अ, नहीं, माइन, अ, बहुत ही कम बच्चे लेफ्टीज होते हैं और बहुत सारे बच्चे राइटी होते हैं, ठीक है। बहुत ही कम अमाउंट में बच्चे जो होते हैं लेफ्टीज होते हैं और बहुत ही सारे अमाउंट में जो है राइटीज होते हैं। तो कैसे क्या होता है कि हमारा जो, अ, जो Brain होता है, जैसे हमारा राइट साइड का पोर्शन है, अगर वो ज़्यादा एक्टिवेट होता है, ज़्यादा एक्टिवली काम करता है, तो उससे क्या होता है, इसका मतलब हमारा जो लेफ्ट हैंड है उस पर ज़्यादा अच्छा कंट्रोल रहेगा, और हमारा जो लेफ्ट Brain अगर एक्टिवली हमारा काम करता है, इसका मतलब हमारा राइट हैंड पे कंट्रोल रहेगा। तो अगर आप राइटी हैं तो आपका लेफ्ट Brain बहुत ज़बरदस्त तरीके से आपके मतलब उसमें कंट्रोल में है, और अगर आप लेफ्टी हैं तो आपका राइट साइड का Brain जो है वो आपके कंट्रोल में है। ओके, क्रिस क्रॉस वाला सिस्टम है, ठीक है, तो आप समझ जाओगे, ठीक है। सो राइट Brain जो होता है, राइट Brain क्यों इंपॉर्टेंट है? राइट Brain जो है इंपॉर्टेंट है for music, artistics, insight, imagination, generation of mental images of sight, sound, taste, touch and smell. So basically हमारा राइट Brain जो है वो इंपॉर्टेंटली काम करता है म्यूजिक के लिए, आर्टिस्टिक साइड्स के लिए, या इमेजिनेशन में बहुत काम करता है, ठीक है, मूवीज वगैरह में बहुत काम करता है। ओके, हमारे लेफ्ट साइड का जो Brain होता है वो हमारे लिए काम करता है सिर्फ पढ़ाई लिखा के क्षेत्र में। राइट साइड वाला जो हमारा काम करता है वो कला के क्षेत्र में काम करता है। कला मीन्स म्यूजिक, डांस और ड्रामा और एक्शन और म्यू-, कुछ भी कह सकते हो आप, और भी जो भी कला का क्षेत्र होता है, जो भी आर्ट्स का क्षेत्र होता है, आर्ट्स का एरिया होता है, उसके अंदर वो काम करता है।
तो लेफ्ट साइड का हमारा Brain जो है वो काम करता है स्पोकन एंड रिटन लैंग्वेज, यानी पढ़ाई लिखाई में काम करता है। Reasoning, scientific skills, scientific skills माने जो भी साइंटिस्ट जो भी एक्सपेरिमेंट और एनालिसिस करते हैं वो सब इससे रिलेटेड होता है, ठीक है। रीजनिंग हम इससे कर सकते हैं लेफ्ट Brain से। ओके, सो बेसिकली आप लोग समझ गए होंगे कि राइट साइड ऑफ Brain किस काम आता है और लेफ्ट साइड ऑफ Brain किस काम आता है, ठीक है। दोनों ही हेमिस्फेयर बहुत ज़रूरी है, लेकिन हमारे लेफ्ट, हमारे जो लेफ्ट हैंड कंट्रोल है, राइट हैंड कंट्रोल हमें बताता है कि हमारा कौन सा पार्ट जो है दूसरे पार्ट से ज़्यादा डेवलप्ड है। So all over you can understand about this. So left handies जो होते हैं, सबसे ईजी मैं आपको पोर्शन होती है, लेफ्ट हैंडीज जो होते हैं, याद रखना जो लेफ्ट हैंडर्स होते हैं वो ना आर्ट्स के क्षेत्र में ज़्यादा जाते हैं, ठीक है। लेफ्ट हैंडर्स म्यूजिशियंस बहुत अच्छे होते हैं। लेफ्ट हैंडर्स जो है वो आर्टिस्ट की तरफ बहुत ज़बरदस्त तरीके से जाते हैं, वो मतलब ड्राइंग पेंटिंग में बहुत वो होते हैं, बहुत ही कलाकार होते हैं, डांस के क्षेत्र में खूब जाते हैं, म्यूजिक के क्षेत्र में खूब जाते हैं। आपने कई बार देखा होगा लेफ्टीज़ बहुत ही मतलब पॉपुलर होते हैं। और राइटीज़ जो है यूजुअली वो जो है स्पोकन रिटन लैंग्वेज माने आईएएस बनने लायक होते हैं, ठीक है। रीजनिंग होता है, साइंटिफिक स्किल्स होता है, उनके अंदर रीजनिंग स्किल्स होता है, ठीक है। आईएएस बनने लायक होते हैं वो, ठीक है। या फिर कह लो क्या कहते हैं साइंटिस्ट बनने के लायक होते हैं, या फिर कह सकते हैं आप इंजीनियर बनने के लायक होते हैं। लेकिन हालाँकि क्या होता है कि आपने कभी नोटिस करा होगा कि एक कुछ लोग होते हैं जो कि लेफ्ट हैंड और राइट हैंड दोनों से लिख सकते हैं, तो उन्हें एम्बीडेक्स्ट्रस कहते हैं, ठीक है। वो आपके उसमें नहीं है। इसका मतलब कि उनका लेफ्ट Brain जो है उनके राइट Brain के बिल्कुल बराबर काम करता है, दोनों के दोनों ही ज़बरदस्त तरीके से डेवलप्ड है, दोनों तरफ की साइड बहुत ज़बरदस्त तरीके से डेवलप्ड है। Okay, this is all about brain. And now next part. So now this is about parts of brain. So मैंने थ्री पार्ट्स में बताया था आपको Brain होता है, एक तो फोर Brain होता है, एक मिड Brain होता है, हाइंड Brain होता है। सो फोर Brain माने आगे की तरफ जो होता है, मिड Brain माने सेंटर में, और हाइंड Brain मतलब जो पीछे होता है। तो जो मैंने फोर Brain बनाया है वो रेड कलर में है, जो मिड Brain बनाया है वो पर्पल कलर में, और जो हाइंड Brain बनाया है वो येलो कलर में बनाया है, ठीक है। So now let us start with this. So these are the parts of the brain. So पहला पार्ट जो है पूरा red portion you can see, this is your fore brain, this is your mid brain, and this all is your hind brain. Okay, so now we'll start. सबसे पहला पॉइंट क्या है, पॉइंट नंबर वन कहाँ पे लिखा है मैंने, ये लिखा है स्कैल्प। ओके, स्कैल्प हमारे सिर की स्किन को हम स्कैल्प कहते हैं, जिसके अंदर हम तेल लगाते हैं रगड़ रगड़ के घिस घिस के, उसे स्कैल्प कहते हैं। उसके अंदर से बाल उगते हैं, ठीक है। तो वो स्कैल्प होती है, स्किन ऑन हेड होती है, ठीक है। इसके अंदर हेयर फॉलिकल्स होते हैं, हमारे बालों की सारी जड़ें उसके अंदर होती हैं। Okay, now coming to the next point, that is skull. Skull क्या है, हमारे स्कैल्प के अंदर का स्ट्रक्चर स्कल होता है, वो बोनी स्ट्रक्चर है, ठीक है, बहुत ही हार्ड होता है, बहुत ही ज़्यादा shock resistance, shock absorbing type की इसकी कैपेसिटी होती है, ठीक है।
हमारे Brain को ये एक तरह से प्रोटेक्ट करता है। Now the third point is pituitary gland. Pituitary gland जो है हमारा मास्टर ग्लैंड होता है, ठीक है, ये रेगुलेट करता है हमारी बॉडी की एक्टिविटीज़ को और रेगुलेट करता है और दूसरे एंडोक्राइन ग्लैंड्स को भी, ठीक है। पिट्यूटरी ग्लैंड हमारा बहुत इंपॉर्टेंट ग्लैंड होता है, जिसका पिट्यूटरी ग्लैंड अच्छे से सिक्रेट नहीं होता है उसके एंडोक्राइन ग्लैंड्स जो है अच्छे से काम नहीं कर पाते हैं। Okay, make sure you understand. Okay, pituitary मतलब मास्टर ग्लैंड, तो मास्टर ग्लैंड मतलब जो सारे ग्लैंड्स को कंट्रोल करने वाला, as easy as that. Next is pons Varolii, ठीक है। पॉन्स वरोली क्या होता है? The bridge of nerve fibres connecting the cerebellum. हालाँकि जो है ये मुझे लगता नहीं कि आपके बुक के अंदर दिया हुआ है, लेकिन मैंने फिर भी सोचा कि आपको एक बार बता दूँ, क्योंकि कुछ बच्चे नीट की प्रिपरेशन करने के लिए भी वीडियो देखते हैं और कुछ बच्चे जो है आगे और इलेवन ट्वेल्थ की प्रिपरेशन करने के लिए भी बच्चे देखते हैं, ठीक है। सो अगर थोड़ी सी एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन अगर हो भी जाएगी तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। You are going to be future doctors, no. So future doctor बनोगे या फ्यूचर इंजीनियर बनोगे या फ्यूचर टीचर्स बनोगे तो थोड़ा बहुत अगर आप, अ, थोड़ा सा मतलब एक्स्ट्रा पढ़ लोगे तो इसमें कोई खराबी नहीं है। Okay, so basically pons Varolii जो है ये एक तरह से ब्रिज है नर्व फाइबर्स का जो कनेक्ट करता है सेरिबेलम से, ठीक है। और ये जो है ये हेल्प करता है नर्व इंपल्स के ट्रांसमिशन में और इंश्योर करता है कि मस्कुलर मूवमेंट जो है दोनों तरफ हो बॉडी के, ठीक है, both the sides of the body, ठीक है, दोनों तरफ बॉडी के काम करें। आपको मैंने ऑलरेडी बताया कि दो दिम-, अ, दो तरह के हमारे जो है दो हेमिस्फेयर्स होते हैं Brain के, उन दोनों को एक तरह से ये एक साथ जोड़ता है और इस, अ, जो है यही कोऑर्डिनेट करता है कि लेफ्ट साइड में जहाँ अगर हम कहते हैं हमारे दोनों हाथ उठें, ठीक है, सो हमारे दोनों हाथ एक साथ एक डिस्टेंस पे कैसे उठेंगे, यही काम पॉन्स वेरोली करता है कि वो एक तरह से जो है ट्रांसमिशन करता है इम्पल्स का और दोनों तरफ की मस्कुलर मूवमेंट को एकदम से एक, एक साथ जो है कोऑर्डिनेट करता है, ठीक है। Now coming to next one, that is medulla oblongata. Medulla oblongata आप लोग देख सकते हैं ये नीचे वाला पोर्शन है, ये वाला, आ, मैं दिखा देती हूँ आपको, ये वाला पोर्शन है medulla oblongata. Okay, so now coming to this thing, medulla oblongata is the main component of our hind brain, ठीक है। हाइंड Brain का मेन कंपोनेंट है। आप लोग देख सकते हैं कि diagram में भी कि ये बैक करके कि कितना बड़ा है ये, आप लोग देखिए मेड्यूला ऑब्लोंगेटा कितना पूरा इतना बड़ा है, तो यही मेन पोर्शन है, येलो पोर्शन है, तो येलो पोर्शन माने मैंने हाइंड Brain कहा था आपको, ठीक है। सो ये मेन कंपोनेंट है हाइंड Brain का, इसका फंक्शन है to relay of motor and sensory impulse, ठीक है। तो सेंसरी इंपल्स और मोटर इंपल्स के बीच का काम करने वाला है ये एक तरह से, यानी दूसरे पार्ट्स ऑफ Brain और स्पाइनल कॉर्ड के बीच में ज़बरदस्त तरीके से जो है काम करता है। एक रिले रेस आप लोगों ने देखी है, एक, अ, जो है, अ, एक, अ, जो लेकर जाता है, कोई एक डंडा लेके जाता है, फिर वो भागता है, फिर दूसरा से डंडे को लेकर आता है, तो इस तरह से सिग्नल होता है। आप उस डंडे की जगह सोचो एक स्पोर्ट्स पर्सन ने सिग्नल ले रखा है, वो सिग्नल लेके भागा, ठीक है, वो न-, इम्पल्स बना, ठीक है। स्पोर्ट्स पर्सन को सोचो आप, वो इम्पल्स है, ठीक है, वो एक सिग्नल हो गया जो उसने हाथ में जो ब-, जो बैलेट या फिर जो भी डंडा वो पकड़ा हुआ वो इम्पल्स है, वो लेके भागा, बहुत तेज़ भागा, और तेज़ भाग के उसने बैलेट जो है यानी वो सिग्नल जो है वो दूसरे जो है नर्व नर्व को दिया है, नर्व इम्पल्स को दिया, ठीक है। सो इस तरह से जो है इफेक्टिवली काम करता है ये, ठीक है। तो ये इस तरह से काम करता है और ये क्या करता है, रेगुलेट करता है हमारी हार्ट बीट को और रेगुलेट करता है हमारे रिफ्लेक्सेस को, यानी हम लोग जो स्वैलो करते हैं, कॉफ करते हैं, स्नीज करते हैं, वॉमिट करते हैं, ठीक है, इन सब चीज़ों को एक तरह से रेगुलेट करता है। हमें जो है स्वेलो करते, जब हम खाना खाते हैं तो हमें कैसे पता लगता है हमें स्वेलो करना है? तो क्या होता है कि जब हम लोग जब हम लोग अपना मुंह में टुकड़ा डालते हैं, हम लोग उसे चबाते हैं, जब वो बिल्कुल ही बिल्कुल स्मॉल पीसेस में हो जाता है तो हमारे माइंड तक सिग्नल जाता है कि भाई ये जो टुकड़ा है जो इसने खाया था इसका बिल्कुल बोलस बन चुका है, ठीक है, इसमें सलाइवा मिलके इसमें बिल्कुल एक बोलस बन चुका है, अब इसे अंदर जाना है। तो उसके बाद क्या होगा, मेडुला ऑब्लोंगेटा से फिर से इम्पल्स आएगा कि नहीं, आ, कि नहीं अभी रुक जाओ, अभी थोड़ा सा और चबाना है इसको, फिर जब पूरा चब जाएगा फिर ये अंदर जाएगा, जब वो फिर से बोलस बन जाएगा फिर से इम्पल्स जाएगा, जब इम्पल्स वापस फिर से आएगा तो फिर वो बताएगा हाँ अब आप इसे स्वेलो कर सकते हैं, और इस इम्पल्स से हमारी बॉडी काम करती है। हालांकि हम सिर्फ एक देख रहे हैं कि इसमें एक्शन है स्वेलोइंग वाला, लेकिन आप सोच सकते हैं कि हमारी बॉडी कितना मतलब काम करती है, हमारी बॉडी के नर्व इम्पल्स कितना काम करते हैं। ऐसी कॉफिंग की बात आती है, जब हमें सांस नहीं आता है तो हमारे दिमाग से इम्पल्स जाता है कि हमें सांस नहीं जा रहा है, फिर हमारे जो दिमाग से एक इम्पल्स आता है कि भाई तुम्हें ज़ोर ज़ोर से खांसो तो तुम्हारी जो है फेफड़ों तक हवा जाएगी। तो इस तरह से ये इम्पल्सेस काम करते हैं, रिफ्लेक्सेस काम करते हैं। So this is how this thing happens. Okay, so now coming to the next one, that is cerebellum. Next point is cerebellum. So cerebellum जो है सेकेंड, सेरिबेलम कहाँ पे है, ये देखो, ये पीछे ये रहा, इसे कहते हैं सेरिबेलम, ये वाला, इसके आसपास देखो ये भी है, ठीक है। सो सेरिबेलम क्या होता है, सेरिबेलम सेकेंड लार्जेस्ट पोर्शन होता है हमारी बॉडी, हमारे जो Brain का, ठीक है। और सेकेंड लार्जेस्ट पोर्शन जो है ये मोटर एरिया है एक तरह से Brain का, और ये हेल्प करता है in balance and coordinating movements of skeletal muscles. हमने जो पॉन्स वेरोली में पढ़ा था कि ये सेरिबेलम के साथ काम करता है। फोर्थ पॉइंट पॉन्स वेरोली मैं दिखा देती हूँ आपको, हमने इसमें पढ़ा था सेरिबेलम, इसलिए मैं यहाँ पर आपको सेरिबेलम पढ़ा रही हूँ। सेरिबेलम और पॉन्स वेरोली आपस में काम करते हैं। आप लोग देखिए बैलेंस एंड कोऑर्डिनेटिंग मूवमेंट यहाँ पे लिखा हुआ है, यहीं पे मैंने लिखा है coordination of muscular movement. Okay, so basically cerebellum और पॉन्स वेरोली आपस में मिलकर जो एक तरह से काम करते हैं तो उसमें मोटर एरिया ऑफ Brain जो है कवर होता है और ये हेल्प करता है इन बैलेंसिंग, हमारी बॉडी का बैलेंस बनाने में हेल्प करता है। अगर ये सेरिबेलम नहीं हो तो हमारी बॉडी का बैलेंस बनना, बनना बहुत ही मुश्किल है, ठीक है। और ये हेल्प करता है एक तरह से कोऑर्डिनेशन में। अगर हमारे, हमें कोई हमारा पीटी टीचर कहता है जंप करो, तो जो हमारी जो बॉडी होती है वो दोनों पैरों की तरफ जो है सिग्नल भेजेगी, ठीक है। तो इसमें देख लो आप हिसाब लगाओ कि इसमें पॉन्स वेरोली भी काम करेगा, ठीक है, और सेरिबेलम भी काम करेगा। पॉन्स वेरोली इस तरह से कि वो दोनों साइड ऑफ the body पे रिएक्ट करेगा। जंप करने में हम दोनों पैरों से जंप करते हैं, एक से जंप नहीं करते हैं। Okay, this is how pons varolii and cerebellum work together.
Now coming to the next point, that is seventh portion, that is cerebrum. Cerebrum जो है वो रेड कलर पार्ट है, आप लोग देख सकते हो कि देखो रेड कलर पार्ट है बिल्कुल। ओके, सो ये रेड कलर पार्ट है, बहुत ही सबसे लार्जेस्ट पोर्शन जो है सेरिब्रम ही है, ठीक है। ये हाईली फोल्डेड होता है। हालाँकि कहा जाता है, मैंने कहीं थ्योरी में पढ़ा था कि जिसका मतलब सेरिब्रम में जितने ज़्यादा फोल्ड होते हैं वो उतना ही मतलब उसकी बॉडी, उसके दिमाग में स्टोरिंग कैपेसिटी बढ़ जाती है, उतना ही वो दिमागदार हो जाता है। जब हम कभी पढ़ते थे तो हमारी टीचर हमें कहती थी, सो पता नहीं मुझे कि ये सच है कि नहीं है, लेकिन हम लोग जब पढ़ते थे तो हमें ये कहा जाता था कि सेरिब्रम जितने फोल्ड सेरिब्रम में होंगे उतना ही समझदार जो है वो इंसान होगा, उतना ही इंटेलिजेंट वो पर्सनैलिटी होगा। ओके, अब मुझे नहीं पता ये सच है कि नहीं है, ठीक है। सो ये highly folded bulk of brain होता है, इसके अंदर चार लोब्स होते हैं, ठीक है। और ये चार लोब्स जो एसोसिएटेड होते हैं with speech, movements, recognition, memory and perception of stimuli. Okay, so सबसे पहला स्पीच, माने हमारा बोलना, हमारा स्पीकिंग स्किल्स, वो सेरिब्रम पे काम करता है, ठीक है। रिकॉग्निशन माने हमारा एक तरह से किसी को रिकॉग्नाइज करना, पहचान करना, किसी चीज़ के बारे में पता करना। हमें स्मेल आई, हमने रिकॉग्नाइज, रिकॉग्नाइज करा कि भाई अगर हमें मतलब कोई एक बड़ी खुशबू मिठाई से मीठी स्मेल आई, ठीक है, तो हमें समझ में आएगा जब मीठी सी स्मेल आई इसका मतलब या तो कोई फ्लावर रखा है या कोई स्वीट रखी है। लेकिन हम फिर अपनी मेमोरी से पूछेंगे क्या ये स्मेल फ्लावर की है, क्या ये स्वीट की है। सो, हमारी मेमोरी बोलेगी नहीं ये फ्लावर की नहीं, ये थोड़ी आ, वैसी है, शुगरी टाइप की स्मेल आ रही है, इसका मतलब ये मिठाई की स्मेल है, ठीक है। और फिर इससे हमारी बॉडी रिकॉग्नाइज करे कि भाई हाँ मिठाई की स्मेल है, ये फूल की स्मेल नहीं है। अब आए परसेप्शन ऑफ स्टिमुलाई, ठीक है। आपने कोई चीज़ गरम गरम देखी, ठीक है, आपने उसे हाथ लगाया, अब वो जो आप जो देखते हो कि आपने गर्म चीज़ को हाथ लगाया या सूरज की तेज़ रोशनी आप जब देखते हो तो जो उसका जो फिर रिएक्शन होता है उसमें सेरिब्रम जो है वो हेल्प करता है, ठीक है। स्टिमुलाई का परसेप्शन करना, तेज़ धूप देखना, गर्म ऑब्जेक्ट देखना, या फिर कहो बिल्कुल एकदम से ठंडी बर्फ़ एकदम से मतलब हाथ पे लग जाए तब, ठीक है, कट लग गया, इसे कहते हैं परसेप्शन स्टिमुलाई। परसेप्शन का मतलब होता है देखना, देखना समझना, उसे देख कर समझना, उसे कहते हैं परसेप्शन, टू परसीव, ठीक है। सो अबाउट this cerebrum ये वाला कंप्लीट हुआ। अब the next and the last portion about parts of brain is hypothalamus. So hypothalamus जो है वो लोकेटेड होता है बिलो थैलामस। ये जो है हाइपोथैलामस यहाँ है, ठीक है, you can see this, ये है, ठीक है, ये थैलामस के नीचे है। ये कंट्रोल करता है बॉडी टेम्परेचर। देखो ये थैलामस है, ये वाला ninth portion you can see, ninth वाला मैंने थैलामस लिखा है तो ये यहाँ पे है। Wait, I use a pencil. So This is this is the thalamus ये ये पोर्शन जो है, ये वाला थैलामस है और ये है हाइपोथैलेमस ओके ये लाइन जो है बिल्कुल, ठीक है? सो हाइपोथैलेमस जो है, वो थैलेमस के नीचे लोकेटेड है you can already see that okay दूसरी बात it controls body temperature it controls food thirst ठीक है? तो हाइपोथैलेमस कंट्रोल करता है हमारा। अभी तक तो हम मस्कुलर मूवमेंट और ये मूवमेंट वो मूवमेंट की बात करते थे बैलेंस की बात करते थे। अब आई बात एक स्पेशल जो है इंटरनल जो हमारा इनवॉलेंट्री टाइप की चीज़ है, वो है बॉडी टेम्परेचर फ़ूड और थर्स्ट सो फ़ूड और थर्स्ट और बॉडी टेम्परेचर को कंट्रोल करता है हाइपोथैलेमस ठीक है? ये सिक्रीट करता है एडीएच हार्मोन और ये जो है कंट्रोल करता है पिट्यूटरी ग्लैंड को। हाइपोथैलेमस कंट्रोल करता है पिट्यूटरी ग्लैंड को। आप लोग देख सकते हैं हाइपोथैलेमस के नीचे ही पिट्यूटरी ग्लैंड है। You can see this I show you देखो यहाँ मैंने पिट्यूटरी ग्लैंड लिखा है ना सो हाइपोथैलेमस के नीचे ही पिट्यूटरी ग्लैंड है और ये मेंटेन करता है एक तरह से वेकिंग स्टेट हम जब जागे हुए होते हैं, हमारी बॉडी क्या एक्शन कर रही होती है और स्लीपिंग पैटर्न्स हमारी बॉडी सोते हुए क्या पैटर्न्स करती है, हमें क्या सपने आते हैं these all are related to hypothalamus okay now coming to the next portion that is thalamus thalamus एक ओवर स्ट्रक्चर है above the mid brain you can understand above mid brain you can see the mid brain सबसे ऊपर मिड Brain में, ठीक है? It is centre for interpretation of pain light touch temperature तो जितने भी हमें चीज़ें होती हैं, तेज धूप देखते हैं तो हमें इंटरप्रेट करता है, भाई तेज धूप आ रही है आँख के ऊपर तो अपने हाथ से कवर कर लो, ठीक है? या तो अपने शेड्स पहन लो गॉगल्स पहन लो, ठीक है? या फिर हमने कोई पेनफुल चीज़ देखी, हमारी आँखें एकदम से बंद हो जाती है, बहुत ही पेनफुल हमने कोई सीन देखते हैं हॉरर सीन देखते हैं, हमारी आँखें बंद हो जाती है। This is all because of thalamus ठीक है? हम लोग जो है कुछ चीज़ छूते हैं, ठंडी लगती है, एकदम से हमारा दिमाग जो है एकदम से देखता है, हमारा दिमाग एकदम से समझता है इस चीज़ को तो उससे क्या होता है, वो भी थैलामस से कंट्रोल होता है। टेम्परेचर हो गया, हमने गर्म ऑब्जेक्ट को छू लिया तो वो भी थैलामस कंट्रोल करता है। सो, ये सारे पार्ट्स जो हमारे थैलामस से कंट्रोल होते हैं। सो हमारे जो ह्यूमन जो पार्ट्स ऑफ़ हमने Brain पढ़ा है अब, ये सारे पार्ट्स ऑफ़ Brain में कितने पार्ट पढ़े हमने? टोटल नाइन पार्ट्स पढ़े हैं okay so this is all about the brain so इसके बाद हम पढ़ेंगे about the three parts of brain ठीक है? ये तो हमने पढ़ लिया। अब इसके बाद पढ़ेंगे हम लोग ये जो थ्री पार्ट्स ऑफ़ Brain है, इसको पढ़ लेते हैं, चलो। पार्ट्स ऑफ़ Brain पहला है फोर Brain फिर दूसरा मिड Brain और तीसरा हाइंड Brain ठीक है? ये मैंने सोचा थोड़ा सा इसको ऐसे बना लेती हूँ, वो स्ट्रक्चरल चलो वो तो स्ट्रक्चरल डायग्राम था, ये थोड़ा एक तरह से, एक तरह से जो हुआ ये आ, क्या कहूँ मैं इसे फ्लो चार्ट डायग्राम कह सकते हैं, एक तरह से फ्लो चार्ट डायग्राम की तरह मैंने इसे सोचा बताने को। तो पहला पार्ट है इसका फोर Brain दूसरा मिड Brain तीसरा hind brain okay so fore brain जो है फोर Brain जो है उसमें ऑल फैक्ट्री लोब्स होते हैं। ऑल फैक्ट्री लोब्स जो होते हैं वो हमारी जो हमारे नाक के आसपास होते हैं। ऑल फैक्ट्री लोब्स जो होते हैं वो यूजुअली जो है स्मेल से रिकॉग्नाइज करते हैं चीज़ों को, ठीक है। कहीं कुछ जल रहा है तो हम स्मेल से रिकॉग्नाइज कर सकते हैं, ठीक है। और जो है कहीं कुछ मीठा कुछ रखा है उसे स्मेल से रिकॉग्नाइज कर सकते हैं, कुछ फ्रेग्रेंट रखा है तो, गार्बेज की स्मेल है तो, कोई मतलब कुछ सड़ गया है तो, रॉटनिंग की स्मेल, राइपनिंग की स्मेल, तो ये सारी स्मेल जो है ऑल्फैक्टरी लोब्स जो है वो पता करते हैं, ठीक है, वो डिटेक्ट करते हैं इन्हें, ठीक है। नेक्स्ट is cerebrum. Cerebrum जो है बल्क ऑफ Brain है, वो डिवाइड होता है यहाँ पे सेरिब्रम में into sensory, motor and association areas, ठीक है। सेरिब्रम के अंदर जो है पोर्शन डिवाइड हो जाते हैं। सेरिब्रम के बारे में हमने ऑलरेडी बात करी थी पीछे, सेरिब्रम किस चीज़ के लिए काम आता है, और सेरिब्रम जो है डिवाइड होता है तीन चीज़ों में, एक सेंसरी, एक मोटर और एक association. Now coming to next portion, that is glands. So glands usually consist of thalamus glands, consist of hypothalamus glands और पिट्यूटरी ग्लैंड्स। तो हमारे फोर Brain के अंदर हमने तीन चीज़ों के बारे में बात करी है, एक ऑल्फैक्टरी लोब्स, ठीक है, यानी स्मेल वाले लोब्स, सेरिब्रम हो गया जिसमें सेंसरी, मोटर और एसोसिएशन एरियाज आ गए, ग्लैंड्स हो गए, ठीक है, फोर Brain के अंदर, that is thalamus, hypothalamus और पिट्यूटरी ग्लैंड्स फोर Brain के अंदर, ठीक है। Next is mid brain. So mid brain जो है यूजुअली ये कंट्रोल करता है हमारे विजन को, ठीक है, हमारी आंखों के विजन को कंट्रोल करता है। एंड सेरिब्रल पेडंकल्स होते हैं that connects anterior region, ठीक है, anterior region to posterior part. So anterior का मतलब होता है आगे वाला और पोस्टीरियर का मतलब होता है पीछे वाला पार्ट, ठीक है। आगे वाला पार्ट पीछे वाला पार्ट जो है हमारा आपस में कंट्रोल होता है, तभी तो हम लोग एकदम से सीधे खड़े हो जाते हैं। क्या होता है कि बच्चे हमारी पूरी बॉडी जो है, हमारी पूरी बॉडी को हमारा Brain कंट्रोल करता है। सो हमारा Brain देखता है कि मैं अगर लेफ्ट पोर्शन राइट पोर्शन को एक साथ कंट्रोल करूं, दोनों हाथों को एक साथ कंट्रोल करूं, लेकिन हम लोग ये नहीं, ये भूल गए कि हमारा जो आगे का पोर्शन और पीछे का पोर्शन भी एक साथ अगर इक्विलिब्रियम में नहीं होगा तो हम लोग स्टैंड अप नहीं कर पाएंगे, बैलेंस नहीं कर पाएंगे अपने आप को। तो here is where it, uh, cerebral peduncles come into rescue और ये हेल्प करते हैं हमारी एंटीरियर रीजन और पोस्टीरियर रीजन को कनेक्ट करने में। तो एंटीरियर रीजन हो गया हमारा जो ब्रेस्ट होता है या चेस्ट होता है, हमारा स्टमक होता है, ठीक है, आगे इसे हमारे पैर होते हैं। Posterior you can call it your, your back और you can call it your hips और टुवर्ड्स your kidney type का रीजन जो होता है, पीछे आपकी जो थाइज होती हैं या फिर आप कह सकते हैं आपकी जो हील्स होती हैं। सो एंटीरियर रीजन और पोस्टीरियर रीजन को कनेक्ट करता है एक तरह से, ठीक है। This is what cerebral peduncles come here. Next is relay of motor impulses and sensory impulses, ठीक है। मोटर इंपल्सेस क्या होता है? Brain to, uh, spinal, uh, brain, uh, ये सेंट्रल नर्वस सिस्टम से Brain का एक Brain तक सिग्नल आने को कहते हैं मोटर इंपल्स, और सेंसरी इंपल्स होता है Brain से सिग्नल जाता है टू स्पाइनल कॉर्ड, ठीक है, सेंट्रल नर्वस सिस्टम को जाता है, स्पाइनल कॉर्ड को जाता है, ठीक है। तो ये जरूर याद रखना, मैंने ये सिर्फ, सिर्फ और सिर्फ इसलिए लिखा क्योंकि मैं भी इन चीज़ों में कंफ्यूज हो जाती हूँ और मैं चाहती हूँ कि आप लोग कंफ्यूज ना हो आगे, इसलिए आप लोगों के लिए मैंने यहाँ पे साइड में ऑलरेडी लिख दिया है, ठीक है। देखा, मैं अभी खुद भी कंफ्यूज हो गई थी। So next is hind brain.
हाइंड Brain में आता है cerebellum, okay, balance and coordinating movement, ठीक है। सेरिबेलम, सेरिबेलम हेल्प करता है कोऑर्डिनेटिंग मूवमेंट में और बैलेंस में। हमने पॉन्स वेरोली पीछे पढ़ा था, यही सेम चीज है, पॉन्स वेरोली और सेरिबेलम का एक ही काम है, ठीक है। पॉन्स वेरोली जो है ब्रिज करता है of nerve fibres connecting two lobes of cerebellum, ठीक है, दो लोब सेरिबेलम के कनेक्ट करता है, ब्रिज करता है, ठीक है। मेडुला ऑब्लोंगेटा के बारे में हमारी बात हुई थी, रेगुलेट करता है हार्ट बीट या ब्लड वेसल डायमीटर और यानी बीपी को कर, एक तरह से कंट्रोल करता है ये, और कंट्रोल करता है हमारे रिफ्लेक्सेस को, यानी हमारे स्वालो करने को, यानी निगलने को, ठीक है, वॉमिट करने को माने उल्टी करना, कफिंग मतलब खांसना, स्नीजिंग, स्नीजिंग मतलब छींकना, हिकअप्स माने हमारी हिचकियाँ। सो ये सब चीज़ें जो है हमारे एक तरह से कंट्रोल करता है मेडुला ऑब्लोंगेटा, ठीक है। So this was all the part of your brain जो मेरा छुट गया था, मैंने एक तरह से वीडियो में एडिट करते हुए निकाल दिया था। I am really very sorry for that and sorry for this delay. Still I have tried my level best. और मैं चाहूँ, मैं चैप्टर नंबर 9 का भी अभी निकालने वाली हूँ डिलीटेड पोर्शन जो है। हालाँकि क्या है बच्चों, कुछ बच्चों के जो एग्जाम में ना, या कुछ टीचर्स भी जो है बच्चों को पढ़ा रहे डिलीटेड डिलीटेड पोर्शन की, क्या पता कि आगे आप लोगों को वो डिलीटेड पोर्शन पढ़ना पड़े, इसलिए वो थोड़ा सा प्रेशर डाल, डाल रहे हैं। तो इसलिए मैंने सोचा कि क्यों ना मैं एक तरह से ये वाली सीरीज में निकाल दूँ। So, uh, this is all for your chapter number 7। इससे आपका चैप्टर नंबर 7 कंप्लीट हो जाएगा। Thank you so much and please don't forget to like, share and subscribe my channel. और मुझे जो है एक तरह से सब्सक्रिप्शंस कम मिल रहा है as compare to views. So please make sure that you, uh, send it to your friends, family, everywhere, so that everyone in need can, uh, see this video and उन्हें अच्छे से समझ में आ सके इन चीज़ों के बारे में, ठीक है। Thank you so much, have a nice day.